हे गाइज इस प्रीती एंड आप देख रहे हैं अपना यूटूब चैनल IQ Student Point एंड आज हम जानेंगे कि फाइल के साइज को कैसे रिड्यूस किया जाए जिससे कि क्वालिटी भी कमना हो फाइल की फाइल का साइज भी रिड्यूस हो जाए एंड स्कैन करने के बाद जो फाइल का फिल्टर चेंज हो जाता है वो भी सेम रहे क्योंकि बहुत से स्टुडेंट्स के मैसेज़स आ रहे थे कि मैं फाइल को स्कैन करने के बाद वो ब्लैक और वाइट में कनवर्ट हो जा रहे ठीक है? means उसका filter जो है वो change हो जा रहा है तो क्या करें जिससे कि ये problem face ना करनी पड़े So चलिए start करते हैं पटिस से पहले अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो आप चैनल subscribe कर लीजिए bell icon प्रेस कर दीजिए for the more informative videos एंड आप हमारे telegram चैनल को भी join कर सकते हैं for the latest updates लिंक आपको नीचे description box में मिल जाएगा तो वहां से आप जाके हमारा चैनल join कर सकते हैं So guys सबसे पहले आपको google पे compress file pdf size को search कर लेना है search करने के बाद आप नीचे scroll करोगे तो आप ये देख पा रहे होगे इस तरह का icon आपको show होगा आपके screen पे ठीक है आप इसे open कर लोगे ठीक है open करते ही आपको आपके screen पे कुछ ऐसा show होगा तो आप सबसे पहले choose file पे click करोगे click करने के बाद आपको अपना pdf select कर लेना है तो आईए सबसे पहले हम pdf select कर लेते हैं ठीक है तो मैंने अपने PDF को एक अलग फोल्डर में रख रख है जिसे मैं आपको यहां पर दिखाने वाली हूँ तो मैं उसे सर्च कर लेती हूँ आपको भी ऐसे ही अपना एक अलग फोल्डर बना के रखना है अपने सारे असायन्मेंट्स का ठीक है और ऐसे ही आप एक एक करके उनको select करके convert करोगे यहां मैंने select कर लिया है अपने PDF को अब आप यह देख पा रहे होंगे यहां पे यह upload हो रहे है तो आपको थोड़ा सा वेट करना है स्क्रिन पे ही जब तक यह अप'Mलोड नहीं हो जाता तो अब यह पूरा अप्लोड हो चुका है अब आपस इहां देख पारे होगे अब हमें यहां पे ygg... पर क्लिक करना है स्ट्रॉंग कंप्रेशन पर क्लिक करके स्टार्ट पर क्लिक करो गया ठीक है जैसे यह आप स्टार्ट पर क्लिक करोगे तो आपके स्क्रिन पर कुछ ऐसा शो होगा converting your PDF फाइल ठीक है अब देखो यहां पर सक्सेस्फुल हो चुका है आपका PDF फाइल जो कनवर्ट हो चुका है देखिए यह 16 MB की फाइल थी 16.88 MB की फाइल थी और 3.07 MB में यह कनवर्ट अब इसे यहां से डाउन्लोड कर लेंगे डाउन्लोड पर क्लिक करके डाउन्लोड होने के बाद अब आप यहां पर देख पारे होगे यहां पर फाइल की साइज है हमारा ठीक है सो आई होप आपको सब समझ में आ गया होगा कि कैसे रिड्यूस करना है आपको अपने फाइल को बिना क्वालिटी कम किये और बिना फिल्टर के चेंज हुए बट स्टेल अगर आप लोगो को कोई डाउट हो कुछ पूछना हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स या फिर टेलिग्राम पर मेरे से पूछ सकते हैं राइट सो थैंक्स फर वाचिंग दिस एंड बेस्ट अफ लकॉल